G spot Google पे सबसे ज़्यादा सर्च करने वाले शब्दों में से एक है। लोगों ने हमेशा वंडर किया है कि G spot एग्जैक्टली एग्जिस्ट कहाँ करता है, ये होता है या नहीं होता है, इसे अचीव कैसे किया जाए, मैक्सिमम orgasm कैसे मिले। काफ़ी लोग कहते हैं कि ये बिल्कुल कहीं अंदर छुपा हुआ है, इससे डीप पेनिट्रेशन की ज़रूरत पड़ती है। इस सब का जवाब मैं आपको आज दूंगी। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि ये G spot में जी क्या है। एक बहुत फेमस जर्मन गायनेकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने G spot की खोज की थी और उन्होंने ये थ्योरी रखी थी कि इसे स्टिमुलेट करने से मैक्सिमम pleasure मिलेगा और orgasm अचीव होगा। वेल, इस थियोरी के बाद काफ़ी हल्ला मच गया था। Partners were trying to find G spot. इस पे बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे गए थे। सेक्स टॉयज मार्केट में ऐसे आए थे जो जी की कहा जाता है, जो स्पेशली G spot के लिए बने गए हैं। इनफैक्ट काफ़ी रिसर्च हुआ था इस पे और of lately after researching so much ये थ्योरी आई है कि G spot एग्जिस्ट करता ही नहीं है। जी हाँ, I am so sorry to disappoint you, पर G spot नाम की कोई चीज़ नहीं है। Well, so if you are still trying to find G spot, just sit and relax, क्योंकि प्रॉबेबली ऐसा कोई स्पॉट है ही नहीं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम ये भूल जाए कि डिफरेंट डिफरेंट vagina ओनर्स के डिफरेंट डिफरेंट pleasure points होते हैं। जो मुझे पसंद है ज़रूरी नहीं है कि किसी और लड़की को भी पसंद आए, शायद उसे किसी और चीज़ से अराउजल फील होता है। जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि clitoris स्टिमुलेशन से मैक्सिमम pleasure मिलता है। वो बाहर से दिखने में बिल्कुल इतना सा लगता है, मटर के दाने की तरह होता है, पर अंदर से वो बड़ा होता है, थ्री टाइम्स बड़ा होता है। तो clitoris को अगर बाहर से स्टिमुलेट करते हैं या अंदर से करते हैं थ्रू फिंगरिंग या पेनिट्रेशन से, जब वो स्टिमुलेट होता है अंदर से, जिसके वजह से मैक्सिमम pleasure मिलता है, उसे आम लैंग्वेज में G spot कहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आम लैंग्वेज में। तो कॉमनली जब कोई G spot रेफर करता है उसका मतलब ये है, और ना कि कोई ऐसा G spot जो बिल्कुल अंदर का ही छुपा हुआ है। तो clitoris स्टिमुलेशन से मैक्सिमम pleasure तो मिलता ही मिलता है, पर it may or may not lead to orgasm. किसी को orgasm हो सकता है थ्रू इट, किसी को नहीं हो सकता है, which is normal and common. तो कोई ऐसा खजाना नहीं है, कुछ ऐसी मिस्ट्री नहीं है behind G spot. It's just another part of clitoris. अंदर से जब पेनिट्रेट करते हैं, जो clitoris अंदर से स्टिमुलेट होता है, वेल उससे कहते हैं G spot. तो अगर आप अभी भी सोच रहे हो कि ये G spot कहाँ है, मैं इसे कहाँ ढूंढूं, well relax and enjoy the moment. Okay, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। I see you guys in next video. Bye.